हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी को महत्वपूर्ण जीवन परिचय पढ़ाने वाले हैं, जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होता है। फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में जीवन परिचय जो होता है पाँच नंबर का आता है। फ्रेंड्स, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो 2024 के लिए जीवन परिचय है वह है आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का। इसको यहाँ पे आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में कैसे लिखना है और कौन से पॉइंट पे ध्यान देना है, सभी पॉइंटों का आपको बताने वाले हैं। आप वीडियो को लास्ट तक फ्रेंड्स ज़रूर देखा कीजिए, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, जब भी जीवन परिचय लिखना होगा तो सबसे पहले आप उसका संक्षिप्त परिचय बगल में याद होगा तो लिखिएगा सुंदर से। देखिए क्या करना है कि जब भी लिखेंगे तो इस तरह संक्षिप्त परिचय लिखिए। संक्षिप्त परिचय में उनका नाम लिखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। फिर उसके बाद उनका जन्म कब हुआ था तो अठारह सौ चौरासी ईस्वी में। उनका जन्म स्थान लिखिए तो बस्ती जिला के अगोना गांव में, और ये कहाँ बस्ती जिला पड़ता है तो उत्तर प्रदेश में, इसको लिखिए। फिर इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, उनके पिता का नाम लिख लीजिए, उनके पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल था। फिर इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, उनकी मृत्यु कब हुई थी तो उनकी मृत्यु जो हुआ था अट्ठा उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये लिखने के बाद फ्रेंड्स आप स्केल से इसको इस तरह घेर दीजिएगा, ठीक है। यदि आपका एग्जामिनर का नज़र इस पर पड़ता है देखें तो आपको इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा एग्जामिनर को। यहाँ पे यदि पॉइंट सही से लिखे हैं तो आपको एग्जामिनर इतना देखने के बाद पाँच का पाँच नंबर पूरा दे देता है। चलिए फ्रेंड्स, जीवन परिचय देखिए आप इसी को शब्दों में आप कैसे लिखेंगे। देखिए लिखना है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बस्ती जिले के अगोना गांव में हुआ था, ठीक है। तो आपको देखिए फ्रेंड्स, जब भी लिखिएगा तो जो उनका सन है, मतलब उसका सन आपको एकदम याद है तो उसको एकदम ब्लैक पेन से लिखिएगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या कीजिएगा फ्रेंड्स, बस्ती जिला के अगोना गांव में हुआ था। फिर इनके पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल था। अब चंद्रबली शुक्ल को क्या कीजिएगा फ्रेंड्स, आप ब्लैक पेन से ही लिखिएगा। इंटरमीडिएट में आते ही इनकी पढ़ाई छूट गई, ये सरकारी नौकरी करने लगे। लेकिन कुछ समय के बाद मिर्ज़ापुर के मिशन स्कूल में चित्रकला अध्यापक हो गए। देखिए फ्रेंड्स, ये मिर्ज़ापुर है, उस स्थान का नाम है, तो इसको आप क्या कीजिएगा, ब्लैक पेन से लिख दीजिएगा, ठीक है। इतना लिखने के बाद देखिए फ्रेंड्स, आप आपको अगला पॉइंट पे ध्यान देना क्या करना है। इसके बाद बाद में वो स्वयं हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, फारसी आदि का ज्ञान प्राप्त किए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इनका जीवन परिचय क्या है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल अठारह सौ चौरासी में उनका जन्म हुआ था और वो बस्ती जिले के अगोना गांव में पैदा हुए थे। उनके पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल था और इंटरमीडिएट में आते समय ही उनकी पढ़ाई क्या हुई थी, छूट गई थी, ठीक है। एक दो बार ऐसे बोलेंगे तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है। और वो घर पे ही या स्वयं वो अपने हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, उर्दू, फारसी आदि का ज्ञान प्राप्त किए थे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, काशी नगरी प्रचारणी सभा से जुड़कर शब्द सागर के सहायक संपादन का कार्य संभाले।
शुक्ल जी के ये देखिए, इस पॉइंट को ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, इसको आप बहुत अच्छे से याद रखिएगा कि शुक्ल जी की जो निबंध है, आलोचना, कविता आदि के क्षेत्र में सर्वोपरि स्थान था। इस पॉइंट को फ्रेंड्स लिखते समय इस पॉइंट को आप बोर्ड के एग्जाम में भूलिएगा मत। शुक्ल जी जो थे निबंधकार, आलोचक, कविता आदि के क्षेत्र में सर्वोपरि इनका स्थान माना जाता है, ठीक है। और फ्रेंड्स देखिए इसके बाद उनकी मृत्यु हो गया था, कब हुआ था तो लिखिएगा श्वास का दौरा पड़ने के कारण, ठीक है, उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई। तो देखिए फ्रेंड्स आपको मेन पॉइंट क्या है याद रखना है कि अठारह सौ चौरासी ईस्वी में आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म हुआ था, ठीक है। इनके पिता का नाम चंद्रबली शुक्ल था और आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जो स्थान था जन्म का वो बस्ती जिले के अगोना गांव में उत्तर प्रदेश में हुआ था। फिर इसके बाद फ्रेंड्स आपको ज़्यादा पॉइंट ध्यान देना है कि वो घर पे ही अंग्रेजी हो गया, संस्कृत हो गया, हिंदी हो गया, उर्दू और फारसी जो आपका भाषा था उसका ज्ञान घर पे ही प्राप्त किए थे, ठीक है। इसके बाद फ्रेंड्स आप ज़्यादा ध्यान देना आपको कि शुक्ल जी का एक निबंधकारक, एक आलोचक, एक कविता लिखते थे और इनका इन क्षेत्रों में सर्वोपरि स्थान माना जाता है। फ्रेंड्स उनका क्या हुआ था कि उन्नीस सौ इकतालीस ईस्वी में श्वास के दौरा पड़ने के कारण उनका क्या हो गया था, मृत्यु हो गया था। इतना लिखने के बाद देखिए फ्रेंड्स अब आपको क्या करना है, इस पॉइंट को भूलिएगा मत बोर्ड के एग्जाम में लिखते समय। कौन सा पॉइंट है वो ध्यान दीजिए कि उनकी रचनाएं जरूर फ्रेंड्स आप लिखिएगा। ये बहुविकल्पी में पूछता है और बोर्ड के एग्जाम में पूछता है तो इसकी रचनाएं भी लिखना जरूरी होता है। इनकी रचनाएं फ्रेंड्स कि इनकी रचनाएं निम्नलिखित हैं। पहला है कि निबंध उनका क्या है, तो निबंध में उनका एक चिंतामणि याद रखिएगा, विचार विधि लिखिए, विधि लिखिएगा। फ्रेंड्स इस पॉइंट को चिंतामणि जो है ये इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा अपने बोर्ड के एग्जाम के लिए। बहुविकल्पी में पूछता है कि चिंतामणि किसने लिखा है, तो क्या है कि चिंतामणि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है। फिर इसके साथ ध्यान दीजिएगा चिंतामणि कौन सी विधा है, तो एक निबंध है। क्या है चिंतामणि एक निबंध है, ठीक है। इस तरह से प्रश्न बोर्ड के एग्जाम में पूछता है। आलोचना में देखिए रसमीमांसा, त्रिवेणी और सूरदास, इन पॉइंटों को याद रखिएगा फ्रेंड्स की आलोचना इसके मतलब आलोचना उनके क्या से थी, तो रसमीमांसा था, इसको याद रखिएगा। पूछता है कि रसमीमांसा कौन सी विधा है, तो एक आलोचना है। फिर संपादक में याद रखिएगा तुलसी ग्रंथावली हुआ, जायसी ग्रंथावली हुआ या आनंद कादम्बिनी हुआ, ये कौन कौन से संपादक हैं, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने लिखा था, ठीक है। इस तरह से आप याद रखिएगा फ्रेंड्स। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे नीचे उनके कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी आपके बोर्ड के एग्जाम में लिखना जरूरी होता है। देखिए क्या है कि इतिहास युगीन प्रवृत्तियों के आधार पर लिखा गया है, आपका हिंदी साहित्य का इतिहास सर्वश्रेष्ठ इतिहासों में से एक माना जाता है। यानी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं, उनका हिंदी साहित्य का जो इतिहास है सर्वश्रेष्ठ माना गया है। फिर इसके बाद देखिए फ्रेंड्स उनका एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट उनके बारे में है कि इन्हें आलोचना के सम्राट कहा जाता है। यानी आचार्य रामचंद्र शुक्ल को आलोचना के सम्राट कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, ये हुआ आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय, कितने संक्षिप्त रूप में और कितने कम शब्दों में लिखा गया है। फ्रेंड्स, यदि आप ये बोर्ड के एग्जाम में लिख के आते हैं तो एक नंबर भी वो एग्जामिनर आपका काटेगा नहीं, पाँच का पाँच नंबर पूरा देगा। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के पास अधिक से अधिक शेयर करें।